डग आउट के सामने अफान शहजान प्लीज क्लियर करना है सुआफ स्टार्ट मैच ओवर टू कॉमेटरी वॉक्स मेरे साथ जुडेंगे मेरे साधी कॉमेंटेटर येस भरत पादिल सुनते हैं इस मैच की आने वाली कुछ और होगी कहानी बारत पादिल की जुबानी यावेस बैटर के स्टूक है जो दामात्र आस्टिक चा बाहर से बाल लाइन कुप कर बाहे वाइट सा इशारा अमरिश अमरिश करूंगा आपके लिए फैसलेटी की गई है दर्शकों के लिए स्टेज के सामने कोई गर्दी ना करें प्लीज जो खड़ें दर्शक वहां से हट जाए प्लीज नहीं तो आमारी कमेटी आएगी स्ट्रॉंग एक्शन लेगी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लो अमरिश यादो नुक्तास अपन बाइलासल तर कोईसा प्रीमेर लिग ओप लिए आपन चीस पर्दा होती अनियास पर्देव मदे अतिश है सुरेक अशिक गुरंदाजी अम्रेश यादो यादो यहां चाम अध्य मतन सुद्धा अपलला पाहला में होती लिफ्टम ओवर दी विकेट ने यहां पर यहां पर यहां यहां पर निकला है या नहीं यह सर डिसेजन पर्दिंग है गुप चांगली मैच इते अपलला पाहला मिलते एका वजुला मौलिक 11 वाकलन दुसरे वजुला एम 3 जे 11 मुम्रा चालोस नरी मैच नरीश स्पोर्ट्स अईजित नरीश स्मूर्थी जशक प्रकाश जोता तिल ही क्रिकेट ची स्पर्दा आपन बातो है एकोन चाईस संगाणी या स्पर्दे मदे सहभा घितला है कलचा दिवसा मदे 8 संग खळिले गेले ततिल टॉप पायू बद्य जानारा संग तो मजेज साशा 11 गाउदेवी धान्यू हां संग होता तरचला फेर डिलेवरी है थिसर्या अमपर चाईस संगाणी गोलंदाजी दोन वाइट चेंडू हताल्या नंतर एथे मातर एक डोट डिलेवरी अम्रेश यादव यादव गोलंदाज चामाध्यमात्यू एक तेस्सरार वेगवान गोलंदाज वेग आए आनी दिशा एक कुप चंड याव स्कोल अगल जांड यॉर्क राइन जा चेंडू ता आए थे दाऊ चीची संधियोति मातर थोड़ा सा फ्लंब लाच टरक्षक दरमैन एथे एक दाऊ एक चिकी सिंगल कितने दिपाट याद एक कुप चंग अलनदाज योतिया रिशी जाप फलन दसल अपन पहतो निमीच पावरल पेच शुटका मदे मुटे फटके रनेमीच तेचा माध्यमातुन खेली जाता था रुशिरा सुद्धा विशुन चाला रानी ये तेचा नाव वर्ती सुद्धा साथ बाइक्स मैन अफ दी सिरीज जा माध्यमातुन पहला मलाले या वेस पहा काई गतिया है अफ लातुन सुरेख गोलंदाजी मिकाया खेलाडुजे काउतुक कर थो नुक्तियाद जलील्या काउसा चैंपेंस ट्रोफी मदे सुद्धा अखुप सांगली गोलंदाजी अम्रेश यादो येचा माध्यमातुन पहला मिलवी तेस्वरत्ते इते पहला मिलताए या वेस केतन मात्रे सर्केया फ्लंदाजाला सुद्धा इते बांदू ठ्विंधाव यावेस अण्कीने एक वेगवां तेसचरार गोलंदाज इते मात्र पाईचीची अपिल अपिल इते फेटाओशन लगत्यत पंच दूसरा चिंडू निर्धाव सुरेक गोलंदाजी मैंडडरी पावर पेचे शुटक आहे आपना नजर पहाता सालतर फक्त थर्टीयाट सर्कल चा बाहर दून ख्याडू तैनाता है एक लोंगान रिजम मदे तर दूसरा काउकारन रिजम मदे अडिया अशा वेश सुधा फो अनके नेक बैक टूबैक तिसरा निर्धाव चुंडू जा ख्याडू चा नावा वर्धी तब्बल तेविस बाइक अनि चार फोर्वीलर्स आहेद अशा ख्याडू ला इतर मत्र स्ट्रगल करताना पहाया ला मिलता है बैक टूबैक तीन चुंडू निर्धाव काय मत्रेच विकेट आणि इते मात्र पहला विकेट चापतन मौलिक 11 वाकलन यास संगाला किस फिलोर लेंद्च बॉल हुथा तला बिर्कावन दियाईचा तो मिड विकेट रिजर्म मदे अणि दितकस एलवेशन मेलना ये बैक चाट टूला चिंडू अधलला आणि इते मात्र एक मुट्ट विकेट आपलला पहला मेला केतन मात्रे चा रुपाने गोल्डन डक चा रुपाने इते बाध हुँन परत्तो है थोड़सा निराश करद साना वाकलन संगाचा समर्थ कान्डा अगेस नाइट चीस परदा है कुप लाम्बुन वाकलन संगाची पाठिदा के सुद्धा या मैदान मदे कसर वड़ोवली चा गावा मदे अपलला पहला मिलता आणि यावेस मात्र बोल बाला रहला है तोमाजेस गोलंदाज अम्रेश जादो बैंडेडरी पावार प्रिजेश उटक फक्ता नी फक्ता तीन धावा खर्चा के लिया अणि एक महतो पुर्ण गडी त्याने मत्र बात केला तोमाजेस केतर मत्रे ये चारू पाणे बाईकर्स चाव मुणुन तला मत्ले जात तया गावाच्च नाव आहे वाकलन आणि केनेक स्टार क्याडू जीत जीत बोहिर या क्याडू चा नावा वर्ति सुद्धा एकोणाविस बाईक आहेत एकोणाविस बाईक आणि एक फोर विलर मत्र अशा वलंदाजानना मत्र तीन धावान वर्ति रुकुन तुद्धे गोलंदाज अमरिश यादव का मैचो दिये हाँ आहेत रा अर नरेश समुर्थी जशकाचा नरेश स्पोर्ट्स आयोजीत नरेश समुर्थी जशका परवत पाचवव ts hashtag या शंगाणि डोन рукोण जिंकोड तिसरा फिरि मदे हाँ शंग दाखल झालाइ चालो सरी मैच आपम पातो है पहले फिरिदिल तिसरी लड़त आपम पातो है एकावजला मोलिक 11 वकलन संग तोड़सा स्ट्रगल करता ना पाहला मुलते फलंदाजी करता सना दर्मान चांगली गुलंदाजी इते हुँ आपन पातो है M3J 11 वुम्रा या संगाच्या दर्मान एक धाव गेवन इते स्ट्राइक रोटेट के लिए जाते जीत भूईर या फलंदाजा कडे चुता करनधार यावेस केलपट्टी वर्थिया आपन पातो है स्ट्राइकिंग एडला कुप मुटी मैच्च एक क्रुशल मैच्च इजे रसिक प्रिक्षकान सादी एक बाज़ेला मुम्रा दुसरे बाज़ेला वाकलन तब्रेज तेस्तर आर गुलंदाज यावेस मात्र बैटला स्विंकेला चेंडूला मात्र पाठोंदिला आउट अफ दिपार्क वन बाउंस चवकार सुरेक फलंदाजी चार धावेने इते मात्रस जीत भूईर अपला खादा खुलो दस्थाना आर धावा धाव फलका वर्दी इते मात्र चांगली पट्रस बिल्डप करा विला गेल जीत आणे त्यास बोरबर रुशी यह दोन फलंदाज अन्ना तब्रेज आहे बालिंघ ट्रेक परदेग विफान थेसतर आर गुलंदाज जा प्रकार्ची गुलंदाजी जल्ई उधी अंप्रेश यादो यादो ऋ खतावरैने शपरेटनाजी गरनाईस सा प्रेय सनो रतला तार पहिला चंडु एक यॉर्कर लाइन सा बौल होता दूसर जो शटक आहे त्यामना एस तीन ख्यादू अपम बक्तोई 38 सर्कल चाप बाहर अनिसाद फाइदा उसलो दस्ताना जीद भूईर पुट्णाइक दा सज्जो तोई स्टाइकिंग एंडला तब्रेज्ज राइटम ओवर दी विकेट ने यावेस मात्र सुरेक चेंडू गुडलेंत वरुन चेंडू पढ़ले आनतो थोड़सा टॉस होताना पाहिला जीद याने खेलना सा कुंता है पावीत्रा आहिते दाकुल्ला नहीं है दर्मान डॉट्ट डिलिवरी काई गोलंदा जी होते वेरियेशन बहा गोलंदा जम्मदे सहा प्रकर्चे सहा चेंडू हताले नाचीक शम्मता या मुम्म्रेशा या गोलंदा जम्मदे आहे आनि तेस आफलले इते प्रत्ते पाहाला म्याल एक फुलोरलेंच वोल लगेचस एक गुडलेंथ वरुन टॉस करतना पाहिला दर्मान डॉट्ट डिलिवरी जीत, बैक्न डूलंदा जीत, खाई गोलंदा जीत, हमरेश या दवु, एच नंथर तब्रत्त अफला तुन गोलंदा जीत, मॉलिक एलेवेन वाकलन, एक मूर्ट नाउजस आचलो पाहिला जात, बर्याचेस पर्धे मदे वीजेते पद हा उचंघ पटकवत असतो, मातर य आवेस कासर वडवलीच या केड़ांगना मदे नरिश्य स्मुर्थी चश्का मदे थोड़स स्कोरिंग सटी थोड़स बैटिंग सटी इते जगड़ दस्थाना धवान सटी इते जगड़ दस्थाना हा संग अपनला पायाला मिलतो है कुप संगल लायू थेट प्वक्षेपन अपन साइपरित लायू चा मद्यमत्तुन अपन पाथोई कुप संगल टीम साइपरिच्ची सुद्धा अमाले थे कोवरेश करदस्थाना प्रेम वागमार्यास्तील तैस बरबर क्यामेरावैन अभिजित चवान राज मात्रे रवी चवान कुप संगल पना साइपरित लायू चा मद्यमत्तुन की रसिक प्रिक्षिकन ना इस पर्दा घर बसल्या यूटुटुप चा मद्यमत्तुन कशी बगताईल हाज एक दिया तो अधर मेन वोल्या मैच कड़े पुनाइट अधर प्रेट्स आवेस निकेश्ट आफ ले काही मुटिच्चुकी असिल का केतन बाद जाला होता तन दंतर आपन पाहिला तर जीद बाद जाला होता और येथे अनकिनेक विकेट एक साधा सोपा जेल होता मतरे येथे जेल ड्रॉब जला है शानु आहे और येथे शानु गोड़ू चुगुत अपनला पाहाला में आली जेल ड्रॉब पुव्या एक क्याच किती महागात पड़ू शक्ते एम 3J11 मुम्रा यास संगा साधी तर में तब्लेज अपनाइदा सज्जू होता है अपल्या याशतकादिल शेवट्स अखेर्च बाल ग्यून राइटम ओवर्दी विकेट ने डावकुरा फलंदा जिकेश अनकिनेक गात्तक डेंजर्स बैस्मन वाकलन संगासा यावे समिस्टैमिंग्स रोक आहे नो मैंस लेंड मदे चिन्डू ट्रावेल होतो है दर मैन डीप लोंगान मदून शोट लोंगान मदे इते मत्र विड़ान मदे फिल्ड केला होतो है दर मैन एक धाव ग्यून इते स्ट्राइक नकिस अपलेगाड़े वाकलन संगाची धाव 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 संगाच गेले डून मैच चा आपन विचार कीला, तर 50 प्लस स्कोर या मैधना मदे आच्छा दूसा मदे हुताँ आपन पाहिला मिलालाए, तर विम्हान्या या आठरा चंडुन चा कहिशिललागा, तर यी जमा करावया लागतिल यतुन रिशी आणे निकेश या दून फलंदा जन्न मातर दितकस दर्जदारी गोलंदाजी एते होती है M3J मुम्रा यह संगाचा वतीने नानुएचा कोल अणकेचा जिंकला होता मुम्रा यह संगाणे अणे शेत्रक्षन त्याननी कास्विकारल एसा इते जिवनतों उतान देदस्चाना पहिला पावर प्रेचा दोन शटकार मदे इथे फलंदाजाम वरती दवाव मातर लाकून ठिवला है गोलंदाजानने फक्त अकराधावा आणि दोन गडिबाद सला जासता वेल गवुनका अपलला पंच्वीस मिंटासा आउदी आहे करें सुद्धा अपन लक्षा द्याइचा आहे जरा आपन वीस मिंटाम मदे थे चार्षटक पूर्ण किलिना ही यावेस स्विंगन मेस और सिक्चा बाहर चा बोल धर मैन दोट दिलिवरी सांगल गुलंदाजी जा प्रकार्शी गुलंदाजी जलिवोधी अब्रेश तंद जा टीम्स ला अपन नेमी पातोस्तो चांगी धौसंख्या उवरने साड़ी त्या टीम्ला मत्रे इते जगडाव लक्ते धवन साड़ी इते मात्र अलोंदी गार्पट करूंग अलोट था चीची संदी मात्र थ्रो इते वेवसी दियत नाइए कुप चंगले रणिंग बिटविंद विकेट इते पहलावलाल रुशी अनी निकेश यादोन फलंदाज चा मध्यमात्यून दूर विकेट डाउन्स अले हुथे केतन अनी जीद अनी इते मत्र डावाला सावर नाची संपूरून जिम्मेदरी अपला कंध्या वर्ती अनी निकेश अनी रुशी यादोन फलंदाजन इतुन संगला खेल खेया वालागिल दर्मैन खान पुटनाइक दा सज्जू होते राउटमा रावन दी विकेट ने यावरेस पहा ओल्स्टिक चा भायर सा बाल होता खैस होता डिपेक्स्टा कवर रिजन मध्यमात्र इते ब यावेस पहा ओस्टिक चा भायर सा बॉलाद्स काय होते फलंदाजन प्रत्तिक चिंडू उर्थी मुटा प्राहर करना सा प्रेयतन मात्र बैक्टुवेक दोन चिंडू निर्थाव शुरेक गुलंदाजी शुरेक गुलंदाजी अच्चुक टप्या बरती बेदक मारा इते गुलंदाजन चा मध्यमधन पहायला मिलते पुनागे राइटम राउन दी विकेटने निकेस सडी यावेस पुनाएक दा तोच्च पाम वित्रा होता फलंदाजास बैक तु बैक तु बैक तीसरा चिंडू निर्थाव काय गुलंदाजी होते है एक स्टप्पा अनि त्यास्टप्या वरू चिंडू ला उसली दिना से काम यावेस गुलंदाज चा मध्यमधन पुनागे लास्ट गोष्ट खान यावेस मात्र डांसिंटान दे ट्रैक मत्र मिस्टैमिंग स्ट्रोक आहे जेल जी संधी पुनाइटा जेल ट्रॉप दुसरा जेल ट्रॉप उत्ते है दोन जीवन्दान में आलेट निकेश जाप फलंदाज आला मात्र इतना जीवन्दान सा योग्यास वापर रीते करता न दिसत नाइए तर शटक इदि समत्तो दे क्रमांक तीन मात्रक उल्लेक निया कामगिरी खानी या गुलंदाज जी फक्त तानी फक्त तीन धावा खर्चकेलेट बांदुन ठुले अत्त पनेंत मौलिक 11 वाकलन या संगाचा फलंदाज आन्ना दाव संगी साजर विचार केला तर चवदाधवा दाव फल्कावर्थी लगावले जाता तीन शटकांचा समाप्ति नंतर अट्रा चिंडू अनि चवदाधवा हा तोच संगा आहे मौलिक 11 वाकलन संग जा संगाला अपन नेमी पादस्टो मोटी धावसंख्या उवार्ण असलेला हा संगाचा अनि अमची गुलंदाजी का उल्लेख नी आहे तैसे इते जिवंत उधारन अपलेला पायाला मुलता है तर्मान अम्रेश पुनाई देट अपलेया स्पेल मदिल वेक्तिक दूसर अनि सांगिक चाओत शट ग्यून सज्जी होता सना पहला शटकाम देजर आपन विजाद केला अतर मैंडरी पावर विज़चा खतललल उता फक्त तीन दवा करचा केला होता एक गड़ी बात केला ह होता के तर्मात्रेश्चा एक मोटा विकेट त्याने कितला होता यावेस पुनाई दचाओत शटकातलना सटी तेच वर्नी लग्तिये यावेस विगेट करने जप्रेत मात्रा इंफिल्चा वरूं करूं करले सांगल शट्रक्षन होता है दूसरा जगातक प्रेत न दाउच रणिंग बिट्विन्द विकेट मेदे क्वालिंग खुब महत्वाजी अस्थे एस नो और वेट मात्र तसा ही ते पाहला मेलाण लाई है काहिए विकेट साकरिकाइस खेलिये का हां मुटा प्रश्ण चिरना सेल पावलागेल किरन नविन बैटर अपन माईदाना मेदे पा आहे बरेस वे आमी पाहिला एक खुब सांगली फरंदाजी अच्या माध्यमातुन सुद्धा होतसे यावेस संगो थोड़ासा आड़सनी मुद्या है तीन गडिबाद 15 अशी धाव संख्या स्कोर काड वरतिया अपलला पाहला मिलते मोलिक 11 वाकलन या संगाची अपन बात तावत नरेश स्पोर्ट्स आयोजित नरेश स्मूर्थी जशक 2023 अधिशे देजी दिप्यमान सोल्या मदे यास पर्देश आयोजन करने ताले प्रत्यक वर्षी कैतरी नविन्य अणन्याच प्रयतन सो ट्रिपलेश बंदू अणि नरेश स्पोर्ट्स चा मध्यमात्यून या वर्षी अपन पाहतो है 38 सर्कल ला एक LED लाइट च इता सोरूप दिने ताले यास बरबर आपन मुख्ये व्यास पीट पाता साल तर अपले भारताची शान दिल्लीच लाल किला आपले इधा पाहयला मिलतो है दर्णा वया मैच कडे अमरिश पुर्णा इधा बॉलिन ट्रेक वर्दी लेफ्टम ओवर दी विकेट ने आपले अमरिश यादो याग गूल दशने मतर प्रववावेद केला अपले स्पेल मुदि एफ्टाम ओर्धी विगेटने या वेस पुन्ना इधा खोल वेटकल चुन्दू खोलू खोलू काड़ू तो एक किरन दर्मैन अलोंधी कार्पेटने एकस धाव इथा अंकित कीली जाती है पुन्ना इधा यॉर्कर लाइनस वर्णा या गुलंदाजा कड़े आया और तेसीते दाखोंदेद सना यॉर्कर लाइनस बौलू खोलू ता सन्मान जनक स्ट्रूक इधा पहला मेल नकिस क्रिकेट मदी है मटल जात ये क्रिकेट सा दैवत सर सचिन रमेश तेंदूल कर एंसर अधरने आपन नाव गेतो आणि त्यास बरुबर सर्मान कोना सा करा वात्तर यॉर्कर गुलंदाजा ब्रमास्त्र जाला मतले जात दर्मेन पुन्णाग दा अमरेश सज्ज होते अपला बॉलिंग ट्रेक वर्थी लेफ्टम ओर दी विकेट ने यावेस लेडिंगेज आणि इते मात्र विकेट कीपर कड़ून कोंदी इसुगोत नाइए दोन जीवन्दान मियाले होते निकेश या फ्लंदाजाला मतले जीवन्दानास योग्यास वापर कड़ू शक्लिलला नाइए और इते मात्र अनके नेक जेल अने इते जेल गेलाए तो मंजेस यश्टि दक्षक जावेद याँचा माध्यमातुन चावते विकेट सापतन चार गड़ी बाद पंद्रा अशी देनिया सोला धवा चार गड़ी बाद शोला अशी धाव संख्या अपन बातोय मोलीक 11 वाकलन या संगाची अस वाकलन संग फलंदाजी कर दस्ताना एक संगली धाउसंख्या उवारे लिए सलमीची जोडी अलियोधी रूशी अडिकेटन दोनी फॉर्म मदे आएद फलंदाज जर आपन विचार केला तर यंदाचा हंगामा मदे कुप संगली धावा बरस लागेले तंचे बैट मुदून मतर या कासर वडोली चा गवा मदे या खेल बट्टी वर्दी मतर दोनी फॉलंदाज अनी मतर निराशा के लेट तो मैचस वकलन संगाचा समर्थ कांची तर मैना अंप्रिश पुराइद सजोते बोलीं ट्रेक वर्दी तेस्तर आर गुलंदाज मूंप्रा एक्स्प्रेस अपला वेकासा योगे वा गुलंदाज पाच चिन्डूमन मतर फक्त आनी फक्त दोन धावा खर्चा के लेगा अनी दोन गडि बात के लेत। पहली विकेट हट्रिक साध्य होईल का अमरिश बॉलिन ट्रैक वर्थी साम्ना करें लुकर मांक सत्सा अलेल प्रेस्ट जाथ हितेश यहां गुलंदाजा कड़े इते पहा लेक स्थिक चा बाहर सा बॉल पंस वल्टायत वाइड सा इशारा इतोई अवां तरी द धाव संक्या मदे अता वात्र एक धाव इते एड किली जात्ती है वाकल अनुन स्कूर चा स्कूर काड़ वर्दी सत्रा धावा सत्रा धाव दाव फलकावर्दी इतुन साथ चिंडूंचा किल शिल्लक आहे अनि या साथ चिंडूंबंदे जर हितेश अनि किरन या दोन फलंदाजांचा माध्यमातुन जर वीज़ धावा जर कुटल्या गिल्या तरणाकिस एक संबांजोनक स्कूर उबराईल यावेस अफलातु स्ट्रोक स्टैन एंड डिलिवर हा ये तोई नरेश स्मूर्थी शटकार हितेश बहा क्रमांक साथ चा अलेला फलंदाज मात्रा अलेला पहला चुंडूंदू वर्थी साथ हवेने इता अपले खातो अकाउंट उपन कर दस्ताना आनि साथ हवेने आता मात्र एक संजीवनी दिवुन जाईल हा शटकार मौलिक 11 वाकलन्या संगाला तेविस धावा दाव फलंदाज मात्री मीमेनल सुथोगी साथ चिंडूंदे एक चांगली धावसंख्या उबारावी लागेल इतुन करन वाकलन संगा कडे सुथा कुप चांगली गोलंदाजीचा बलना आहे आने तोस प्रयादन आता इतुन करावलागेल हितेश आनी कीरन यादूं फलंदाजानना तेविस धावा दावा फलका वर्दी चार शटकांचा समाप्तिन अंतर शेवटस आखेरस निर्णाइक चला वे जास सग्यूर का अंपयर इंफिल्ट से भायर किदि रनके सर लाइन ओचिक करेज़ है यह सर और सिप ओके ओके ओस्टेप चिक करेज़ा है और स्टेप लाइन ओपन चिक कुर्दे और स्टेपिंग होता का तो पाह वाला गिल क्या बाते साइप्रित लायू प्रत्यक्ष्ण इथे अपला क्यामेरा मदे टिप दस्वाना काई क्लियर इडिया है क्या बाते साइप्रित लाइन प्रत्यक्ष्ण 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 क्या बाते मोलिक 11 वाकलन या संगाचा दर्बान इथुन चांग दी फलंदाजी करवे गेल हितेश एका शटकारेजा सायाने खलतो है या हितेश या फलंदाजाला जितकी जास्ती जास्त स्टाइक रोटेट कीली जाईल तितका जास्ति जस्ट फाइदा मोलिक 11 वाकल निया संगाला नकीस प्राप्त होईल इस परदा है मानाची इस परदा है सनमानाची नरेश समुती जशक दोन हजार तेविस अपल वड़्लांच नावा सा उजाल अपल वडलांच नाव प्रजवलीत थिवन्या साथी आयजित करने तक निया स्वलीश प्रदा ृठ्धिक वर्षी आपन पहाधो स्थो नरेश नानांचे आठवण प्रत्यका चा मना मना मदे रुजुन रहावी हास एक उद्धेश या तीन बंदुन्चा ट्रिपल एस बंदुन्चा आणि तोच आपन प्रत्यक वर्शी पाहतो दर्मान वोड़ा मैश कडे शेवड़चा अखेरचा शटक हातलना सटी सजोते समीर यावेश बॉलिन ट्रैक वर्थी सामना करेल किरन ओवरदे विकेटने यावेश पहा जागा वोड़नाचा प्रहेतो ता बैक पूट दे गेला पंच कराईचा होता मतर एते श्रॉट पॉइंट रिजम मदे चागन शित्रक्षन होता है मतर एक धाव घेवण एते स्ट्राइक नकिस जे काम किरनला कराईचा होता ते मातर ताने योग गिरत्या किलला है स्ट्राइक रोड़ेट के लिए हिते शिया फलंदाजा कडे चोवीज भात ता प्रणत धाव फल्काव वर्थी लगावला जाता है अनि इतुन हिते शिया फलंदाजाला सांगली फलंदाजी करावी लगेल पाच चंडु शिल्लक आहेता चोवीज भात ता प्रणत धाव फल्कावर्थी लगावला गेल्या आहेता आनि इतुन जरिया पाच चंडु मदे जर दोन मुटे फटके पहला में आले तरेक सन्मांजनक स्कोर उबकरेल वाकलन संग शॉट ओफ लेंचेंडु शॉट आन पूल केला है मात्र इते एलिवेशन विवस्टी दोत्माई है मात्र इते जेल जाला है ड्रॉप एक दावत निशितास दुस्यास अप्रनिक्त होईल का इते मात्र धावची ची संधियोधी मात्र इते तोड़सा खराव शेतरक्षन श चांगल रनिंग बेट्विन दो विकेट सुधा पाहला मेयाले आने दोन दाविने आता मात्र सब्विस दाव संधियोधी मजल मरा दस्ताना मोलिक 11 वाकलन हा संग लो स्कोरिंग मैचेस कालचा दुसा मदे सुधा आपन पाहलिया होत्यात डिपेंड या मैदाना मदे धाव आपन कालचा दुसा मदे पाहलिया होत्या पाउया आच्चा दुसा मदे कशा प्रकार स्केल या पुडे हुईल एम थ्रीजे इलेवेन बुम्रा संग गोलन्दाजी गरतोई पहरा चार शटका मदे खुब चांगली गोलन्दाजी अपलेला पाहला मेयाली शेवर्ण शटक डिप बैकवर्ड स्क्वेर लेग रिजर्म मदे मात्र इथे विगबाईच्च रूपाने एक धाव इते अंकित उतस्चन आपलेला पाहला मेयाली दर्माने का दवेने धाव संक्या अपोस्ते दिमजे सत्ता वीस धावा धाव फलका वर्दी चांगली गोलन्दाजी चा ब तसा मात्र गेतला इस पूरे-पूर समाच्च आर किरन चा बैट मदून हाए तो है हाए आन हैंडसम सिक्सर जसा छोटा बंदू केतन तसा चा मुटा बंदू इथे किरन छोड़सा निराश केलो तकेतन याने मात्र इथे अपले पाठी राक्यान ना खुश करद सतना मरंज करद सतना या वेस किरन अफला तुन स्ट्रोक शटकर चा सायाने आता मात्र एक पुणनाईद संजीवन देउन जाईल तिमाजेज वाकल ने आसंगला तेत्ती जावा दाव फलका वर्दी या दोन फलंदाजन ने मात्र कुप चांगली फलंदाजी किलिए शुरवातीजे फलंदाजन आपन पैला सालतर रुशी, केतन, जीद, निकेश अणि जितेश या फलंदाजन ने मात्र थोड़सा निराश किला मात्र हितेश अणि किरन या दोन फलंदाजन ने कुप चांगली फलंदाजी किलिए तेत्ती जवा आनकिन दोन चिंडू शिल् प्रिए फलंदाजन अलम अन्सोट खालना ची इते शंदी मिलती है आने कॉन आहे फलंदाजन तर फलंदाजन ने किलन मात्र है एक अश्रकर जान इसाने किल्टो एथूं चांगला किल क्या वला के जा चावति जावा दोटिक लगा उलदाज ती लूडलसर अवल अनाम शो रिवीुसिस्टम नाइ छला मुम्रा शंग विनंति अशिल की आपने जास्ट विएल घुनों का की रिवीुसिस्टम नाइए डेक एस है् देखें रिवीयू सिस्टम श्रीफ और से वीधी मर के लिए है आपको भीमर डिलेवरी अगर गिरती है तो आप रिव्यू आपको मिलेगा उसके अलावा बाक्की सब चीज के लिए एथरुटी स्रिफ अंपायस के पास से रिव्यू की ओवर टू कॉमेटरी बोक्स तर पस्ति दवा पुनाइदा फ्रीट्स अब आल समिर आपको टपैसा चेंडू शटाम पूल केला अने इते मात्र चेंडूल पाठ्वों दिलाए डीप मिडवेके ट्रेट्सम मदे आनकीने एक बिग सिक्सर काई फुलंदा जोद्धिये काई फुलंदा जोद्धिये अफुलात्वन फुलंदाजी नाव आहे कीरन मात्रे अडकेस केतन दादाला सुद्धा लक्षा द्याव लागेल कीरन दादा कडे ये काई फुलंदाजी करतो है संगा आडचनी दो ता मोलिक 11 वाकडन संग धावान साटी पड़जड़ पाहला मेली उद्धी आणि इते मात्र धड़पडत साना सुद्धा कीरन आणि हिते शिया दुन वाला सावनने से काम केले अता मतर धावा धावा फलकार्थ एक जाई जावा लास्ट गो ओवर दी विकेट ने यावे स्लोवर फुल्टोस आनकी नेग दिखना स्ट्रोक मात्र इते चीन्डू निकुन जाईल बांडिलाइंच बाहेर हाय तो आनकी नेग दर्जदार चौक अवन ठिवलेते मंजेज एम थ्री जे एलेवेन मुम्रा यास संगा समुर चलिए टॉस के लिए आना है दोने टीम कैप्टन से में रिक्वेस्ट करूँगा टॉस के लिए कॉमिंटरी बॉक्स के बिल्कुल थोड़ा सा आगे टॉस बॉक्स बनाया गया है मेरे कहल से देश देशाई टीम आ चुकी है वेलकम देशाई रियांश इलेवेन मोटी देशाई वर्सेज कोप्री स्पोर्ट्स कोप्री कोप्री तीम कैप्टन कोप्री डिम कैप्टन सेल टॉस साथी लगेट से अच्छ से कोप्री डीम कैप्टन ओफिचल कोल आथम आला टॉस साथी लगेट से आख तॉस बॉक्स मदे माज़े सुबत असनारे कॉमेंटेटर बरजी पातिल ओवर तु बरत मी विननतिकारीन गनेश दाद शिंगे एंचे शुबस ते इते टॉस केला दोतो है आच्छा दिवसातिल पहला फेलितिल चौथी लड़त आपने पातो है एका पाजूला नरेश स्पोर्ट्स आणि दुसर्या पाजूला ट्रिपल एस डिजे तरिका बाजूला आपन बातो है रियांश इने वेन मुटी देशाई नरेश स्मूर्टी आसा कॉल आए अने नरेश स्मूर्टी आसा कॉल आलला है माने बरन विननति आपना मुख्य वैस्ट वेठा वर्दी बिराजमान वाइज आए तर नानेविसा कॉल अपने वाजून तर निवस प्रम दिटास बोक्स कॉप्री स्पूर्स कॉप्री या संगाच वती नानेविसा कोल लगला है अने तननी बैटिंग सुकार लिया है फलंदाजी कराई चे एक धाड़सी निरनेगेतला है अने शितरक्षन नरकेस कराई साय तो मैझेस रियांश 11 मुटी पॉजिशन में रहना है आपको उसी तरीके से कॉप्री टीम आपको भी रेडी रहना है सुन्या बो, सुन्या, सुन्या जास्ता हुआस कमी जाला है बग ना हलो चिक हलो हलो चिक हलो हलो चले फिलिंग उनिडीम प्लीज भी फास्ट अपनी फिल्डिंग सेट कर ले ग्राउड में प्रेक्टिस नहीं करनी है, स्टार्ट दमाच चला ओपनर बैट्समें, मुम्रा अपने ओपनर सलामी बल्लेबाज आपको भेजना है टार्गेट की अगर बात करें तो 46 रन गेन बाजी का विस्टेशन करते हैं पहली ओवर लेकर आये थे अमरेश याद हो क्या गेन बाजी की पावर प्लेइ में एक विकेट चटका कर तीन रन खर्च किये, उसके बाद आये तबरेश, तबरेश ने भी बहुत अच्छी गेन बाजी की, आट रन देकर एक विकेट लिया, फिर उसके बाद आये गेन बाजी की कमान पर खान और खान ने अच्छी गेन बाजी का प्रदर्शन किया उसके बाद अमरेश खान ने तीन रन कर्च किये कोई रन नहीं दिया अमरेश यादो फिर से एक बार गेन बाजी पर आए दो विक्टे चटकाई नौर रन कर्च किये और लास्ट ओर लेकर आए गेन बाज समीर काफी महेंगा हुए रहा बावीस रन खर्च हुए इस ओर में कुल मिलाकर पांच ओर उक की समात्ती के बाद पहले बल्ले बाजी करती हुई टीम मौलिक 11 वाकलेन ने बनाए 45 रन टार्गेट रखा 46 रनों का इस मैच को अगर जीतना है तो 46 रन बनाने होंगे ज़रूरी बिग फाइट मैच वाकलेन बनाम मुम्रा ये दोनों ही टीमेट थोड़े से दूरी पर रहती है लेकिन आमना सामना जल्दी नहीं होता है आमना सामना होता है तो सिर्फ केतन का ज़रूर होता है केतन इनकी टीम के अगेंस प्रफॉम्मन्स करते रहते हैं अब देखना ये है किस तरीके से यहाँ पर इस आकड़े को पार करने की कोशिश की जाती है एक तरफ की कमांड समा लेंगे पपू तो दूसरी तरफ के शाक शारिक का इस तरीके की जोड़ी नजर आती हुए रिए शाकेर और पपू की जोड़ी विक्टो के बीच नजर आती हुई इस धोरण के साथ अपन आकाउंड ओपन किया है मिस्टर पप्पो ने पप्पो बहुत ही अनुभावी किलाडी है बड़ी बड़ी टीम्ज के अगेंस मुम्रा की ओर से इन्होंने अच्छी बल्लेबाजी का प्रदर्शन किया है जरूर फिर से एक बार पप्पो स्ट्राइक पर है सामना करेंगे केतन मात्रे का बाइकर मैन के नाम से जिनने बुलाया जाता है तेवीज बाइक चार फोर विलर के धनी है क्रिकेट में अपने नाम की छाप छोड़ी है और बिल्कुल अच्छा प्रफोर्मंस इनका देखने मिलता है इस बार देखें पप्पू के बल्ले से विगट करने की कोशिश मीस टाइमिंग स्टोक है गेंधवा में है खिलाडी गेंगे नीचे खूबसूरत सा कैयाच विगट का हुआ है पतंग पप्पू की निंकी हुई है समाप्ती बिल्कुल पप्पू का यहाँ पर पप्पू का खेल हुआ है समाप पप्पू की जगह लेने कौन से खिलाडी जाते है यह देखने वाली बात होगी जरूरी मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्लेयर जोन के आगे जो खिलाडी उपस्तित है दर्शक उपस्तित है प्लीज हट जाए वहां से सामने प्लेयर जोन के जो खड़े है रिक्वेस्ट है आप प्लीज वहां से हट जाए क्योंकि खिलाडियों को तकलीफ होगी मैच आउन है चलिए बैट्समेन थोड़ा सा फास जाना है न्यू बैट्समेन फरान बल्ले बाजी की कमान पर इस वक्त जरूर उतरते हुए लक्ष 46 रन का है और बिल्कुल जैसे जैसे रात गहरी होती जाएगी रात जैसे जैसे काली होती जाएगी वैसे वैसे रनों के जो आकड़े होगा आपको कम नज़र आएगे उसका रिजन क्या है उसका रिजन ये है कि ड्यू फेक्टर बहुत जादा है टेंपरेचर की अगर बात करें तो लगबग 20-22 के आसपास का आज का टेंपरेचर रहेगा 20-22 डिग्री सेल्सियस आज का तापमान रात के वक्का रहेगा काफी थंडा माहौल है और थंडे माहौल में ये गर्मा गर्म क्रिकेट की मेजबानी नरीश स्पोर्ट्स प्रेजेंट नरीश स्मिती चेशक सीजन फाई अगली गेंद लेका तयार होंगे इस बार ये अच्छी गें थी बिलकुल फूल एंड गें थी ब्लॉकॉल में डालेगे गें थी हेलिकॉप्टर स्ट्रोक करना का चाह रहे थे यहाँ पर फरान लेकिन गेंद रही डॉट के रूप में फरान एक यंग्स्टर युगा की लाड़ी है उबरते सिटारे हैं अपनी टीम के लिए उतरे हैं बल्ले बाजी के लिए उनका साथ देने के लिए जरूर शाकीर नॉन स्ट्राइक हैंड पर मौजूद है लेकिन इस वक्त जरूरत है टीम को रनो की लक्ष 46 रन इसी बीच अगली गेंद इस बार काफी तेज तर्रार गेंद थी अपील की गई है लेकिन अपील को नकारा है अंपायर ने लेक्स्टम के काफी जादा बाहर रही गेंद और इस वक्त डिसिजन आता हुआ अंपायर राजेश सर का वाइट बॉल अत्रिक रनो में एक रन इस वक्त शुमार होता हुआ रनो की रन संक्या में एक रन जरूर जुड़ता हुआ स्कोर थोड़ा सा आगे बढ़ता हुआ जा पहुचा है तीन रनो पर एक विकेट के नुकसान के बाद पप्पू की अगर बात करें तो विकेट करने की चाहत उन्हें लेडू भी है जिस तरीके से डीप लॉन पर किलाडी तैनात थे उनके हातों में ही स्ट्रोक को खेल दिया और बड़ा जटका लगा पप्पू के रूप में नेक्स बॉल इस बार देखें मेंस टाइमिंग स्टोक है गेंधवा में है के लाड़ी के नीचे कैच हुआ है ड्रॉप ओ हो दूसरे रन के लिए निकले हैं अच्छी रनिंग मिटिंद विकेट जीवंदान जरूर मिलता हुआ इस वक्त बल्लेबाज इस फरान को फरान लगबग इनकी एज अगर आप देखें बीस से बावीस साल के ये खिलाडी है लेकिन ताकत वर स्टोक कनवर्ट करने की चाहत रखते हैं और आजकल जो यंग्स्टर है एक गउएक संग की टीम में अगर आप देखेंगे तो आपको जादातर यंग्स्ट मिडविकेट बाउंडरी की तिरफ आउट विल्ड काफी तेज गेन कनवर्ट हुई है आउट टफ दपार के ये आता हुआ दर्जेदार चार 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 रन इस चार के साथ स्कोर 9 रनों पर कनवर्ट होता हुआ ये लक्की चौका माना जाएगा गैप डून निकाला था बि है लक्ष 46 रनों का है और बिल्कुल 46 रनों का टार्गेट है यहां पर रखा गया है तो सूजबूज बरी बल्लेबाजी इस वक्त जरू देखने मिलती हुई बैटिंग उनिट टीम एम 3 जे मुम्रा नेक्स बॉल लेकर तयार होते हुए गेन बाज अपने बॉल्लिंग ट्रैक पर ओ जोरदार अपील अपील को स्विकारा है विकेट का हुआ है पतंग बड़ी मचली जाल में फसी है फरान जैसे किलाडी आउट होकर इस वक्त पविलिन की रा लोटे हुए और की हुई है समाप्ती और क्रमांग का पहला हुआ है समाप्त और एम 3 जे टीम का स्कोर दर्शाता हुआ नौरन लगबग दो विक्टों के नुकसान के बाद दो विक्टे जा चुकी हैं दो जटके जरूर लग चुके हैं इस टीम को एम 3 जे मुम्रा आपको वान किया जा रहा है आपको पहले ही अपने बैटर को रेडी रखना है यहां पर 30 सेकंड्स में अगर आपके बैटर ग्राउंड पर नहीं उत्रे तो कमेटी का यह डिसेजन आता हुआ आपको पैनल्टी लगेगी यह चीज आप ध्यान में रखें 30 सेकंड्स में आपको अपने बैटर को ग्राउंड में भेजना है तो आप पहले से डिसाइड कर लीजे किसे तयार करना है तो बिल्कुल बड़ा जटका लगा है इस वक्त फरान आउटो कर पविल इनकी रा लॉट्टे हुए निव बैटर आये हैं विक्टो के बीच जीतू जीतू की अगर बात करें तो बिल्कुल बहुत अच्छे खिलाडी है अपनी टीम मन मुताबिक सेट करते हुए पीट पावर प्ले नमबर टू इस वक्त चलता हुआ M3J मुम्रा वर्सेज मावलीक मावलीक 11 वाकलेन बिल्कुल M3J मुम्रा की अगर बात करें तो इनके साथ इनके जो ओनर है सोहेल वो शोहिब भाई बिल्कुल मौजूद है उसी तरीके से मावलीक 11 वाकलेन के अगर बात करें तो इनके टीम के जो ओनर है बिल्कुल टीम जिनके नाम से प्रफोर्मेंस कर रही है हमारे सब के चाहिते रवी दादा घरत आने वाले वक्त में रामकुष्ण प्रतिच्टान के माध्यम से भी आपको एक बड़ी प्रतियोगी ता इस शेत्र में सबसे बड़ी नामी राशी वाली टूर्णामेंट और सपुत के नाम से खेलती हुई ये टीम मॉलिक इलेवन गवाकलेन एक बिग फाइट मैच एक तरफ मुम्रा तो दूसरी तरफ वाकलेन दोरों ही टीम है स्ट्रॉंग है इसी बीच अगली गेन रिवर स्टोक करने की कोशिश वेरी फॉर्स्ट बॉल फूल एन गेन थी फूल डिलेवरी थी ब्लॉक ओल में डालने की कोशिश थी लेकिन थोड़ा सा वाइडिश केन को रखा था ओप्स्ट्रम के बाहर गेन शरी से जा टकराई थी अंपायर से सवाल पूचा गया लेकिन अंपायर का जवाब आता हुआ नटाउट बिल्कुल अंपायर की मैं प्रशंशा इसलिए करूँगा क्योंकि इन्होंने पहले लाइन देखी फिर उसके बाद टपा देखा गती के साथ साथ जो उच्छाल होती है उससे देखने के बाद अपना डिसिजन हम तक के पहुचा है नटाउट अनुभाव कि इस बार देखे आड़े बैट से केलने की कोशिश बैट और बॉल की मुलाकात नहीं गेंद रही इस वक्त डॉट के रूप में डॉट डिलिवरी के साथ यहां पर अच्छा प्रदेश्शन करते हुए गेंबाज उदेश उदेश नो डाउट अ इस बार यह गेंद थोड़ा सा टप्पा काने के बाद तेजगती से जाकते रहो का आदेश देती हुई जीत बोईर के हाथों में गेंद कनवर्ड होती हुई डॉट डिलिवरी बैक टू बैक तीन गेंदे डॉट कर चुके हैं बल्ले बाज शाकीर इस बार देके रिवस्टो करने की कोशिश एक और डॉट डिलिवरी ओहो अब टेंचन डॉट डिलिवरी जरूर देखने मिलती हुई इस डॉट डिलिवरी के साथ दबाव बनेगा प्रेशर बनेगा 46 रनों का जो आकड़ा था वो जरूर जरूर चूपता वा नजर आएगा नेक्स्ट बॉल लेका तयार होंगे फिर से एक बार गेन बाज उद्देश इस बार देके तेज तर्रार गेन थी आउट ऑफ दा ऑफ स्टम अंपायर डिसेजन वाइड बॉल अत्रिक रनों में एक रन इस वक्त जरूर जूरता हुआ एक्स्ट्रा के रूप में एक रन जर लूप में एक्स बॉल को वाटा डिलेवरी ओहो खतरनाक गेन थी इस गेन का जवाब देने के लिए जरूर इनोंने बल्ले का फेस ओपन किया था लेकिन चलिए गेन में गती देखिए यहां तलक के मैं तो कहूंगा तेज तर्रार गेन थी और गेन की गती इतनी ज्यादा थी कि अभी तलक के जीत बोईर हाथ मसलते वे नजर आ रहे हैं जो कि कीपर है सोचिए पेस कितना था नेक्स बॉल और यहां पर एक और डॉट डिलेवरी इस ओवर में स्रिफ वाइड के रूपे एकरन मिला है क्या गेन बाजी की अगर वाइड नहीं डालते तो यह तीसरी मैडन ओवर हो थी अगर वाइड बॉल नहीं गिरती तो इस प्रतियोगीता की तीसरी मैडन ओवर का किर्तिमान अपने नाम रच सकते थे गेनबाज उद्देश उद्देश ने क्या संदेज दिया है टीम उम्रा को शाकीर जैसे होनहार खिलाडी जिनके पास 360 डिगरी में खेलने की काबिल्यात है उनर है उस खिलाडी को इन्होंने छे गेंदे डॉट कराई अब सिच्वेशन देगिए अठरा गेंदे बची है 36 रनु की जरुवत चलिए जीत के लिए अटरा गेंदे और 36 रनु की जरुवत अठरा गेंदे 36 रन यहाने हर ओवर में 12 रन प्रती ओवर के अनुसार करनी होगी टीम एम थी जे लेवन टीम को एम 3 जे मुम्रा यह मुम्रा की पांचवी टीम है बिल्कुल मुम्रा में लगबग देखा जाए तो काफी सारी टीम है लेकिन पांच टीम है जो प्रफोर्मंस करती हुई नजारी है अगली गेंद लेका तयार होंगे जीत अपने बॉलिंग ट्रैक पर और बिल्कुल जिस तरी के सब पांच टीम है लेकिन मैं जरूर तमाम जो दर्शक हैं यहाँ पर उन्हें बताना चाहूंगा पांच टीमोंने पाटिसिपेट किया है पांच टीमें खेलती है यह रैगूलर खेलने वाली टीमें नहीं है आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं कि इनके पास ग्राउंड ही नहीं प्रेक्टिस करने के लिए अभी हाली में हमारे यहां पर ग्राउंड की विवस्ता तो मेरे ख्याल से नरिश स्पोर्ट्स को एक पोल पूरा अकेला ही बनाना पड़ेगा 16-18 टीम होगा कि जिसमें मुम्रा ही मुम्रा खेले विडाउट ग्राउंड की प्रेक्टिस वाली ये 5 मुम्रा टीम है लेकिन हाली में अभी अनाउंस्मेंट हुआ है एक अच्छा बड़ा ग्राउंड मिलने वाला है जिसका काम चालू है हमारे सीनियर्स मुम्रा के मैनत कर रहे हैं उस ग्राउंड के लिए और बिल्कुल जिस वक्त वो ग्राउंड रेडी हो जाएगा तब उसके बाद मुम्रा का क्रिकेट थोड़ा सा उबरता हो आपको नजर आएगा इस बार आधी विक्टो पर गेन को पटका था पूल करने की कोशिश की है सिंगल रन के लिए निकले हैं डबल रन की चाहत है मन में और दो रन यहाँ पर दोड़ कर पूरे किये बैतरीन रनिंग बिटिन दा विकेट इस दो रन के साथ स्कोर बोर्ट में थोड़ी सी तबदीली स्कोर जा पहुचा है तेरा रनों पर फिल्डिंग उनी टीम टाइम लिमिट को भी मद्दे नजर में रखना है कैप्टन देखिए जो आपको टाइम लिमिट डी गई है चार ओर की समात्ती 20 मिन में अगर नहीं हुई तो एक खिलाडी सरकल के अंदर आपका बुलाया जाएगा तो हर बॉल पर मिटिंग, हर बॉल पर चर्चा याने समय खर्चा ये चीज़ को ध्यान में रखेगा स्कोर दर्शाता हुआ 13 रन, मैच अभी भी आन है 16 गेंदों में 33 रनों की जरूरत है इसे बीच ये गेंद इस बाराडार में गेंथी, करार अपराहार किया है, गेंजाएगी आउट अप दपार्क, खंट-खंटी चटकार बिल्कुल शारिक के अगर बात करें तो बिल्कुल जिस अंदाज में शेर दो कदम पैर पीछे जब लेता है तो डरके नहीं लेता है, वो शिकार करने के लिए, वो जपटने के लिए जरूर दो कदम पीछे जाता है, उसी तरीके से कुछ गेंदे डॉट की, लेकिन अपनी उमीद नहीं चोड़ी, और जब जड़ दिया, एक बड़ा हिट, बिग हिट, बिग हिट, एन बिग हिट, छ चेंज होगा, इस वक्त मैच में थोड़ा सा रोमांच जरूर बड़ेगा, क्योंकि 15 गेंदे बची ही है, 27 रनों की जरूरत है, 15-27 का ये मुकाबला, 6 गेंदों में जो रन नहीं आये थे, अब यहाँ पर इस ओवर में रनों को जोडने की कोशिश इस वक्त जरूर करते जरूर देखने मिली है, जीत की अगली गेंद सामना करेंगे शाकिर फिर्स एक बार, इस बार खेला है कावर्स के शेतर में, वहाँ पर केला डितैना थोड़े सा फंबल हुए, दूसरे रन के लिए निकले हैं, त्रो थोड़ा सा पता धुंटा हुआ, लेकिन बहतरी इन र जरूर अपनी गाड़ी को, रनो की गाड़ी को टॉप गेर में डाला है, बल्ले बाद शाकिर ने, भले से 6 गेंदे डॉट की हैं, लेकिन अब रीकवरी करते वे नजर आ रहे हैं, 14 गेंदे जीत के लिए 25 रनों की जरूरत, इस बाद तर रार गेंद करने की कोशिश की थी गेंद को केला है, काउ कॉर्नर रीजन में सिंगल रन के लिए निकले हैं, थोड़ी सी फिर्स एक बार खारा फेल्डिंग, थीन रन यहां पर दोड़ कर पूरे किये, यस दो रन मेरे काल से मिस विल्डिंग, हमें भी थंडी लगती हुए थोड़ी मोडी, दो रन, यस दो के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ, जा पहुचा है, इस वक्त लगबग 23 रनों पर, आधी मंजिल पार हो चुकी है, आधी मंजिल बची वी 13 गेंदों में पार करनी है, नेक्स बॉल, इस बार देखिए, थोड़ा सा पटकी वी गें थी, शौटपीच गें थी, गें में उचाल जरूर देखने मिलता हुआ, और इस उचाल का भरपूर फाइदा मिला है, गेंबाज जीत को, और ये गेंद रही डॉट के रूप में, ओर की हुई है समापती, कुल मिलाकर, तीन ओरों की समापती हो चुकी है, तीन ओरों की समापती के बाद, स्कोर बोड पर स्कोर दर्शाता हुआ, 23 रंस, बची वी 12 गेंदे, शेश और जीत के लिए 23 रंस की जरूरत, क्या होगा, क्या नहीं होगा, ये देखने वाली बात होगी, जरूरी, इसके बाद का जो मुकाब अबला होगा, और उपर के पोल की अगर बात करें, पोल सी की अगर हम बात करें, तो पोल सी में, हमने देखा, जीतू बैकर नोगर ने बहुत अच्छा प्रफोर्मेंस किया है, दो मैचस जीत कर, अब इंतजार कर रही हैं कि पोल D की कौन सी टीम है, जो उनके साथ अगर देखा जाए, तो केतन मात्रे लेकर आये थे, पहला ओवर 9 रन खर्च किये, दो विक्टे हसिल की और आदेश, एक वाइड जरूर किया था और 6 गेंदर डॉट की थी, एक रन उद्देश ने खर्च किया, उसके बाद आए गेन बाजी की कमान पर जीत, जीत ने 13 रन खर्च किये, कोई विकेट नहीं मिला, और अब देखिए, गेन बाजी की कमान पर किसे बुलाए गया है, गेन बाजी की कमान पर आये हैं, फिर से एक बार उद्देश क्या देंगे, इस ओवर में संदेश, ये देखने वाली बात होगी, जरूरी, उद्देश काफी लंबा रनप है, लगबग 38 सरकल के पास से उनका रनप स्टार्ट होता हुआ, इसी बीच ये गेन जीत बहुत ही शांदार गेन थी, जीतु इस वक्त बड़ा हिट लगाने की जरूर कोशिश कर रहे थे, रडार में गेन नहीं आई, गेन रही इस वक्त डॉट के रूप में, काफी कमाल भरी गेन बाजी, उदेश की देखने मिलती हुई, सटिक लाइन और लेंड पर अच्छे टपे की गेन बाजी और बिल्कुल बल्ले बाजो को बांदे रखा है, अब तलक के साथ गेन दे की हैं और साथो गेन दे टॉट के रूप में, नेक्स्ट बॉल, इस बार देख पर जाती हुई, विक्टो का फरनीचर पूरी तरीके से डिस्ट्रॉइ गरती हुई, सफलता मिलती हुई, जरूर इस वक्त उद्देश को उद्देश एक बड़े गेनबास के रूप में जरूर उभर कर आएंगे चलिए न्यू बैटर नहीं बलिवाज शानू को बेजा गया है विक्टो के बीच अपनी टीम की ओर से उत्रे हैं टीम मुम्रा की ओर से उत्रे है उद्देश बहुत ही किफाई थी बरी गेनबासी उद्देश ने गेनदे कितनी की हैं पहली ओर में साथ डिलिवरी की थी जिसमें एक वाइट रहा छे गेनदे डॉट रही उसके बाद अब उन्होंने तीन डिलिवरी की है जिसमें एक वाइट और एक विकेट और एक डॉट जानू न्यू बॉलर आए हैं न्यू बैटर इस वक्त शानू बल्ले बाजी की कमान पर उदेश इस वक्त अपने गेन बाजी ट्रैक पर अच्छी गेन बाजी जिस तरीके की माउलिक 11 वाकलेंट टीम को जरूरत थी उसी अंदाज की गेन बाजी इस बार देखें कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना एक रन के लिए निकले हैं शानू जरूर एक रन के साथ यहां पर स्ट्राइक को रोटीट किया है और लगबाइस की रूप में मिलेगा एक रन अब तलक के बैट पे गेन को टक्राने नहीं दिया है क्या गेन बाजी है मिल्कुल इस तरीकी की गेन बाजी लगबग 90 के दशक में देखी जाती थी स्वीन गेन बाजी हमारे भरत सर के माध्यम से भरत मेर के सर के माध्यम से इसी बीच नेक्स बॉल इस बार देखिए पूल क से ज्यादा कुछ नहीं सिंगल रन एक रन से होना पड़ेगा यहां पर इन्हें जरूर जरूर संतुस्ट मैच का सिच्वेशन दे की आट बॉल बीस रन आट बीस का यह मैच आट गेंदो में बीस रन की जरूरत नेक्स बॉल इस बार कार्पेट के सारे केलाएंगे इनको लॉंग ओफ रीजन में अच्छी फिल्डिंग कूपसूरत फिल्डिंग सिंगल रन अब साथ गेंदे जीत के लिए उन्नीस रनों की जरूरत साथ उन्नीस का यह मैच इस मैच को अगर जीतना है M3J मुम्रा को तो फिर साथ गेंदो में उन्नीस रन बनाने होंगे साथ उन्नीस का यह बुकाबला कौन सी टीम अगले दौर में पहुचेगी क्या वो मौलिक 11 वाकलेन होगी या फिर M3J 11 मुम्रा नेक्स बॉल इस बार बड़ा हीट लगाने की जरूर कोशिश की थी बैट का फेस को ला था अच्छी फिल्डिंग शॉटर मिडविकेट पर देखने मिली खुब्चुरत फिल्डिंग एक रन एक रन से जाधा कुछ नहीं ओवर की हुई है इस वक्त समाप्ती स्कोर बोट पर नजर डाले तो स्कोर बोट पर स्कोर इस वक्त दर्शाता हुआ 28 रन बची वी 6 गिंदे 6 और जीत के लिए 18 रन हो की जरूरत है जिस तरीके से M3J 11 मुम्रा जब गेन बाजी कर रही थी तो लास्ट ओर में आये थे 22 रन अब आपको रिकावर करने है 18 रन अगर आपने ये 18 रन रिकावर कर लिए तो आपकी टीम के होगी जीत और आपकी ट देखेंगे जरूर तो दूस्तों आप देख रहे हैं नरेश स्मिती चशक 2023 सीजन चलता हुआ पाच्वा पाच्वे सीजन का आज की दूसरी नाइट का ये दिन नजर आता हुआ नाइट में इस टूर्नामेंट को और गनाइस किया गया है और हर साल कुछ ना कुछ भरत इं महरास्ट में ये दूसरी प्रतियोगी था जिसमें इस तरीकी के सरकल को लाया गया है एक नई सोच के साथ एक नई तरीके से इस टूर्नामेंट को प्रेजेंट किया है ट्रिपल S DJ नरेश्य स्पोर्ट्स ने और शंकर की सेना ने मिलकर इस टूर्नामेंट को हर साल की तरह इस साल भी चार चांद लगाए हैं। मोती राम लास्ट ओवर लेकर आए हैं। मोती राम की अगर बात करें तो लास्ट ओवर के स्पेस की गेन बास के रूप में इनकी पहचान है। मौलिक 11 वाकलिन इस बार ने के खड़े-खड़े स्टोक को कनवर्ट करने की कोजिश मीस टाइमिंग स्टोक कूफ सूरत कैच विकिट का हुआ है पदंग। ये लगता हुआ एक और जट का टीम M3J मुम्रा को। न्यूबैटर विक्टो के बीच में प्रवेश करते हुए इस वक्त हाशिम को भीजा गया है ताबर तो बल्ले बाजी की कमान पर जिस वक्त टीम दूवीदा में होती है जिस वक्त टीम को रनू की जरूरत होती है जिस वक्त टीम संकट में नजर आती है उस वक्त ये संकट मोचक खेलाडी हाशीम अपनी टीम को जीत की रातक के पहुचाने में काफी बड़ा युगदान देते हैं लेकिन अब देखना यह है कि इस वक्त सिचुएशन आ चुकी है पांच अठरा की पांच गेंदों में अट्रा बनाने वाले ये बल्लेबाज बन पाएंगे आशिम या फिर यहां पर मोती राम रात के वक्त ये मोती चमकेगा क्या होगा पांच अट्रा गई ये मुकाबला बिग फाइट मैच एक तरफ मुम्रा तो दूसरी तरफ वाकलेन आमना सामना एक टीम जो के डोंबियोली से विलॉंग करती है वाकलेन और दूसरी टीम जो के मुम्रा अडोस पडोस में है ज्यादा डिस्टन्स नहीं है कुछ दूरी के फासले पर रहती है ये टीम है और बिल्कुल अब देखना ये है ये फासले एक दूसरे के लिए कितने दूर होंगे कौन सी टीम घर की तरफ रवाना होगी कौन सी टीम का अगले दौर में प्रवेश होगा एक को मिलेगी जीत एक को मिलेगी हार कौन करेगा उस हार को स्विकार आने वाली ये पाँच गेंदे होंगी निश्यत रूप से तै करेंगी पाँच अठरा का ये मुकाबला आशीम बड़ा हिट लगाने की जरूर कोशिश थी इस चीकी सिंगल के लिए निकले है स्टाइक को रूटेट किया इस वक्त जीत ने बहुत एफट किया था गेंद को फिल करने के लिए लेकिन गेंद उनके हातों में नहीं आई चलिए एक रन कंप्लीट किया गया एक रन स लेगा इस बार देखे बिग इट बिग इट बिग इट नाम है शानू काम है लंबे हिट लगाना ओड़ा हिट अत्ता माजी सटकली ये स्टोक के साथ कहा है शानू ने इस वक्त नहीं अभी नहीं तो कभी नहीं ये चीज को प्रूफ किया है अभी नहीं तो फिर कभी नही मिस्टर शानू ब्रैंडेट स्टोक निकला है इनके बैट से गेंग हवाई यातरा करती हुई नजर आई और इस स्टोक के बाद देखे फिल्डिंग में तब्दिली तावर तोब यहाँ पर टीम मिटिंग बुलाए गई है तावर तोब बैठक बुलाए गई है कि क्या करना है विल्कुल मोती राम थोड़े से कन्फ्यूस नजर आते हुए पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त ये चीज़ को शानू ने दर्शाया है जरूर बिग हीट के साथ आगास किया बिग हीट के साथ अपनी टीम के लिए बिग रिपलाय दिया है बच्ची फी एक देखना ये है शानू जो के अन फाइर बहती बढ़िया हिट इनके बल्ले से लगा लोंगो ऑफ बाॉंडरी की तरफ छे रन के लिए नेक्स्ट बॉल लेकर तयार होंगे अपनी गेन बाजी की कमान पर फिर से एक बार गेन बाज सज्य होते हुए मोती राम सामना करने के लिए तयार डेंजर बैट्समन शानू इसी वीच ये गेन एक और बाड़ा हीट ओ हो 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 गेन गई है देर ग्राउंड पार खड़ खड़ी ते शटकार छेरन क्या बैटिंग कर रहा है शानू वाट बैटिंग प्राफोर्मांस शानू वाट अ हिट टीम सुपर डूबर इट क्या बाद है लाजवाब बल्ले बाजी दो गेंदे दो सिक्स यहाँ पर मैच का रुक बदल दिया है मैच का अंदाज बदल दिया है थंडी में कर्मी का एसास दिलाने वाला यह मुखाबला वाट अ मैच शानू दो गेंदे दो हिट शानू इस वक्त अपनी टीम के लिए बड़े हिट लगा कर अपनी टीम को सक्सेस दिलाने की कोशिश जरूर करते हुए वाटा मैच अब गेंदे बची है दो और जीत के लिए पांच रनों की जरूरत इस वक्त आप देख रहे हैं नरेश स्पोर्ट्स प्रेजेंट नरेश स्मिती चशक अपने रंग में अपने रूप में आता हाविद होते हुए दो गेंदे बची है जीत के लिए रणों की जो दरकार है वो है इस वक्त पाच रन दो बॉल फाच न कि दो गेंदे 5 रन अगली गेंद अगली गेंद लेका तयार थे से एगवार गेंबास अपने बॉलिंग ट्रैक पर इसी भी इच ये गेंद आउट अफ दो ओप स्टम ओ हो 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 अब टेंचिन अब बड़ा वाला टेंचिन वेलकम अशिश पाडिल साहिब वेलकम सुस्वागतम वाट अमाच वाट अमाच दर्शकों को अगर ये मुकाबला पसंद आया हो तो एक बार जोर दर तालियां दोरों ही डिमों के लिए वाट अमाच दो गिंदे चारन हाइड बीट फास्ट हो चुकी है दिलों की धड़कने तेज हो चुकी है एक तरफ मुम्रा तो दूसरी ये मैच पैसा वसूल मुकाबला है इसी बीच अगली गेंद इस बार हिट करने की कोशिश की थी बिलकुल यहाँ पर गेंद रहेगी यस अम्पायर का डिसिजन यस अम्पायर डिसिजन आता हुआ बैक्समेन आउट एक बॉल चार रन क्या यहाँ पर बड़ा हिट लगा कर शानू अपनी टीम को जीत का जश्न बनाने का मौका देंगे या फिर यहाँ पर मोती राम अपने एक्सप्रियंस से अपनी गेंद बाजी से शानू को रोकेंगे क्योंकि सिचुएशन आ चुका है एक बॉल चार रन दर्शक जो आते हैं पैसा खर्चा करकर पैट्रोल डालकर बाइक में जिस तरीके से ट्रेवलिंग करकर उन सभी के लिए यह तरीके के मैचेज याने पैसा वसूल मुकाबला एक बॉल चार रन अगर इस बॉल पर चार लगा तो सुबा तक के इस खिलाडी के दो तीन दिन तक के चर्चे रहेंगे के वाकलेन के अगेंस इस खिलाडी ने अपनी जैजैकार मनवाई एक बॉल, चार रन, चार रन, एक बॉल, नरीश स्पोर्ट्स प्रेजेंट, नरीश स्मिती चशक, 2023 का सबसे सुन्दर मुकाबला, एक तरफ मुम्रा तो दूसरी तरफ वाकलेन, what a match, इसे कहते हैं match, एक बार जोरदार तालिया, हार जीत दोनों अपनी जगा, लेकिन दोनों पर ये, एक रन, कम्प्लीट किया है, चलिए, match की हुई है समाती, what a match, क्या match था, वेल्डन चानू, वेल प्लेड, आपने बहुत अच्छा प्रफोर्मेंस किया, लेकिन चलिए, जीत, यहां पर हुई है वाकलेन की, चलिए, मोटी देशा ही, लगे शितरेशन लाओं गेजा, जासरा वेल गेउन अपलीज विणा असना राहे, चलिए, मोटी देशा ही, लगेज सा फिल्डिंग तोरीट लाओ अच्छा, टाइम बेस करूं न का प्लीज, उसी तरीके से, वेल्डन टीम वाकलेन, क्या बमाच था इस तरीके के मैचज जादो में समाने जैसे रहते है बरत जिस तरीके से प्रफोर्मेंस किया वेले नुट प्लेइड गाइस चलते प्रेस्न बक्स की तरफ तरफ तरण के सब मेन आफ दिमेच तर्या समने सा मैं आफ दिमेच समान कर दूद दोए मौलिक 11 वाकरन संगा सा कीरन कीरन मत्रयाइचा है सोरी किरन मैन ओप दा मैच गोज तू प्रीज वेलकम मिस्टर उदेश क्या गेन बाजी की है उदेश को मैन ओफ दा मैच जाता है विए प्रीज वेन न वोड़ा देशाई तस दोन बैसमन दोन फॉन दस अपर प्रण्द आपने पाटाशाएचा खेड़ प्रण